हेलो दोस्तों स्वागत है आपका प्रियंका लर्निंग क्लासेज में 66 में BPCBR, SACBR दरोगा आन एक्जाम को ध्यान में रखते हुए BRS Current Appear की सिरी चलाई जा रही है इसके अंतरगत हम लोग 11 अक्टूबर से लेकि 15 अक्टूबर तक के Current Appear देखते हैं तक एक्जाम में आपका कोई Question न चूटे तो चली हम लोग देखते हैं 11 अक्टूबर के Current Appear इसके अंतरगत पहला Question है हाली में देश के किस न्याले में पहली बार Studio Code की पेवस्था की गई है तो इसके अंसर होगा पटना उच न्याले इसकी ब्याख्या देखते हैं देश में पहली बार पटना उच न्याले में Studio Code की सुरुवात की गई है High Code Pariser में इस्थिद एक न्यायकक्ष में जाज तता दुसरे Code Room में वकील, वकीलों की बैठने की विवस्था की गई है वीडियो सिस्टम से वकील अपना पक्ष रखेंगे तता जाज केस की सुनवाई करके अपना फैसला देंगे इस सिस्टम का नाम स्टीडियो कोट रखा गया है इसकी सुरुवात करते हुए उच न्याले की उच न्याधीस की अदेख्षता में एक खंड पीट का गठन किया गया है और वहीं दो एकल पीट बनाये गया है नेक्स देखते हैं हाली में 11 अक्टूबर को 20 सुमगी परिशत की और से अंतराष्टी मगी चौपालक में के कौन सा संस्क्रन आयोजन किया जाएगा तो सात्मा संस्क्रन इसकी ब्याक्या देखें ये कार्जक्रम 20 सुमगी परिशत को और से अंलाइन प्लेटफॉर्म पर आयोजन किया जा रहा है नेस कोश्चन है पटना के कदम कुवाम में इस्थित महिला चर्का समिती में चर्का कलास फिट से सुरू किया जाएगा महिला चर्का समिती का अस्थापन कब किया गया था तो 1940 में इसकी ब्याक्या देखें जै परकास नरयान की पत्नी प्रभावती देवी ने गांधी जी के असिरवाद से और डॉक्टर अजिन परसाद के माग दर्शन से 26 जुन 1940 को बिहाड महिला चर्का कलास के नाम से इसका अस्थापना किया था 1942 के अंदोलन में चर्का कलास से जुरी महिलाओं ने बढ़ कर योगदान दिया अजादी के बाद 1948 में कदम कुवा मुहले में संस्था के लिए जमीन खरीदी गई और 1971 में पर्थम राष्टपति डॉक्टर आजियन परसाद ने नए भवन का उदगाटन किया समीती का संचारन मंडल में 1946 से 1946 तक डॉक्टर आजियन परसाद बतोर अध्यक्ष रहे 1974 के जेपी अंदोलन में महिला चर्का समीती संपुन क्रांती का किंद बना 1973 में प्रवावति देवी का निदन हो गया इसके कुछ साल बाद समीती बन्ध हो गया 2011 में इसे फिर से चालू किया गया परन्तों दो साल चलने के बाद पुना बन्ध हो गया Next question है इसकी ब्याक्षिया है बिहार के 1987 बैच के आय साथिकारी है विवंदर प्रदान जो बरतमान में क्रिसी और किसान कल्यान मंत्राले के विसेश सचीब और वीतीय सालाकार है नेक्स्ट हाली में कौन बनेगा करोड़ पती के बार्मी सीजन में बिहार के किस बेगती के रूप में आमन्तरित किया गया है सरथ विवेक सागर इसकी ब्याक्या है बियार के परसीद समाजी को द्यमी स्रथ विवेक सागर को कौन बने गा करोरपती में विशेशक के रूप में आमंत्रित किया गया है 12 और 13 अक्टूबर का परशारित होने वाले एपिसोड में सरत एक्सपोर्ट के रूप में दिखेंगे 2016 में सरत सागर को उततकालीन अमेरिकी राष्टपती बराक उबामा के से वाइट हाउस में अमंत्रित किया गया था सरत विबेक सागर डिटेक्स्टरी ग्लोबल के संस्थापक और सीयों है सरत विबेक सागर को इंग्लेंड के महराजों के द्वारा क्रिंक्स यंग लिट्स में भी सामिल किया जा चुका है फोस पत्रिका ने इन्हें बिस्व के 30 परभाव साली युवाओ की सुची में पसामिल किया था रॉक फेलर फॉन्डेशन में उन्हें अगली सदी में 100 इनोवेक्टर की सुची में जगदी है निक्स देखते हैं हाली में बिहार की डॉक्टर रामदास को लोक नायक राष्टिय पुरसकार दरभीस के लिए चुना गया है डॉक्टर रामदास किस कला से समन्दित है तो कथक कलाकार इसकी ब्याक्या देखे वरिष्ट कथक कलाकार डॉक्टर रामदास को इस वर्ष लोक नायक राष्टिय पुरसकार से समानित किया जाएगा यह पुरसकार उने कथक नित के च्छित में अतुल्लिय योगदान के लिए दिल्ली की एक संस्था लोक नायक जाप्रकास नरायन अध्यन विकास के किंद की और से दिया जाएगा नेक्स्ट है वार्षिक स्कीम के तहट बिहार बजट 2021 में जल संसाधन विभाग को कितना रुपया अवंटित किया गया है तो 3000 करोर इसकी ब्याख्या देखे नगर बिकास एबंबावस को 348 करोर रुपया अवंटित किया गया है पत निर्मान में विभाग को 5581 करोर रुपया अवंटित किया गया है नेक्स्ट है बित विभाग को 49 करोर रुपया अवंटित किया गया है नेक्स कोस्टन है कोरोना को देखते हुए चुनाव आयोग ने बिहार चुनाव के दरान राजनीतिक दलो के परचार के लिए दूर दर्शन पर टेली कास्ट वर रेडियो वर पर ब्राड कास्ट के समय कम से कम कितना तय किया है तो 90 मिनट इसकी व्याख्या देखे पहले यह समय 45 मिनट का होता था समय का निर्धारन 2015 के विधान सवा चुनाव में मिले बोट के अधार पर किया गया है एक बार में किसी भी दल को 30 मिनट से अधिक समय नहीं मिलेगा कोई भी दल किसी दूसरे देश की सिकायत अपनी बात के दवरान नहीं करेगा साथ ही देश की एकता और खंडता तथा देश की धार्मी कमदाय पर प्रहार नहीं होना चाहिए ऐसी बाती की भी नहीं बोलना है जिससे कोट की अब मानना हो अब हम लोग देखते हैं 12 अक्टूबर के करेंट अफेर पहला कोश्यन है राज उधायिक उत्पाद विकास कार्जकरम के तहट बिहार के किस जिले में आलू की खेती को बढ़ावा देने के लिए कॉमन फेस्टिलेटर सेंटर के अस्थापित किया जाएगा तो नलंदा इसकी ब्याख्या देखे बिहार के नलंदा जिले के बिहार सरीप सोडी में आलू के प्रोसेसिंग के लिए कॉमन फेस्टिलेटर सेंटर अस्थापित किया जाएगा यहां प्रोसेसिंग ग्रेडिंग फ्लाइडर वा पैकेजिंग का मसीन लगाया जाएगा तथा बड़े पैमाने पर आलू का चिप्स बनाया जाएगा यह योजना पांस साल की है राज आधानिक उत्पाद विकास कार्जकरम के तहद पिसेश पसल खेती के अंतरगत नलंदा को आलू के लिए चैनित किया गया है आलू के खेती वह प्रोसेसिंग के राजी सरकार के द्वारा किसानो की समुहों को 90% तक के अनुदान दिया जाएगा आलू के खेती के लिए किसानों की समुह बनाया जाएगा इसके लिए बिहार सरीप नूर सराय और रोहीक प्रखंड को मिला कर किसानों का समुह बिहार सरीप फॉर्मर प्रोडूसर कमपनी बनाया गया है इसके अंतरगत 86 कि जो रागया है। अब हम नलंदा के बारे में देखें तो ये पतना प्रमंडल में आता है। पटना प्रमंडल के अंतरगच्छे जिलाता है पटना नलंदा भोजपूर बक्सर रोतास कैमूर मुख्याले बिहार सरीप अस्थापना 1922 इसकी ब्याक्या देखे बिहार बक्तियार खिलजी को पहली महत्पुन बिजे ओधन्त पूरी बिहार सरीप की बिजेई थी जो 117 में इसवी में संपन हुआ था नेक्स्ट है पंत अब्यार नलंदा के राजगीर में है नेक्स्ट है नलंदा भिस बिद्यालो को दुहर सोल्ल में उनिस्को के विस बिरासत में सामिल किया गया था नेक्स्ट है नलंदा भिस बिद्याले के चंस्तापक कुमार गुप्त है 1193 में बक्तियार खिलजी ने नलंदा भीस विद्याले को नश्ट कर दिया था वेन सैंग बारो बरसों तक नलंदा भीस विद्याले विद्यार थी और सरी सिक्षक के रूप में बैतित किया नेक्स्ट है 1951 में नलंदा में एक संग्राले का निर्मान किया गया जिसका नाम नम नलंदा महा बिहार है नेक्स्ट है नलंदा में ही राजगीरे जो पांच पहाड़ियों से घीरा हुआ है बिहार का पर्सित प्रयाटक अस्थल है नेक्स्ट है तुगलक काल में बिहार की रजधानी बिहार सरीप थी नेक्स्ट है मद काल में बिहार सरीप पाल वंसिये सासक गोपाल द्वारा निर्मित कराए गये उधंत पुरीबिस भिद्याले पर्सित सूफी संथ सेक सफरुदीन मनेरी का धरगा पर्सित था नेक्स्ट है महावीर ने मुक्ष की प्राप्ति पाबापुरी में की थी जो नलंदा में इस्तित है नलंदा में सिलाओं के खाजा को G.I. टेक मिला है तापी इंपोर्टेंट है एकजाम के लिए ध्यान रखेंगे नेक्स्ट है नेक्स्ट है नेक्स्ट है नेक्स्ट है लोग नायक जैपरकास नराइन की जैनती कप मनाई गई है तो 11 अक्टूबर इसकी ब्याख्या है जैपरकास नराइन का जनम सारन जिले के सिताब दियारा में 11 अक्टूबर 1902 में हुआ था 1929 में अमेरिका से लोटने के बाद भारती राश्टी कॉंग्रेस के सदस 1932 में नागरिक अवग्या अंदोलन के दुरान एक वर्स का करावास वर्स 1949 में या फिर से गिरपतार कर लिए गये लेकिन बड़े ही नाटकिये ढंग से अपने साथी सहितिया हाजारी बाग जेल से फडार हो गये उसके बाद यह भूमिगात रहकर अंदोलन कार्यों का नेतियुत करते रहे इन्होंने प्रजा सोसलिस्ट पार्टी का गठन किया था 5.1974 को संपुन कांती की घोष्टना की 25.1975 को अपने देश में अपातकाल की घोष्टना के बाद इन्हें नजर बंद कर डिया गया अठ्र्टम नवाशी को पटना में इसका निधन हो गया था 59 में वार्नो परंत भारत रत्न से समानित किया गया इसके अत्रीक्त उन्हेस समाज सेवा के लिए 1965 में मैक से पृत्सकार परदान किया था पटना के हवाई अड्डे का नाम उनके नाम पर रखा गया सबसे अधी गरूर पाया जाता है कमबोडिया आसम के बाद भागलपूर के सुन्दरवन में सबसे अधी गरूर पाया सुन्दरवन में गरूर पुनरवास केंद्र में घायल गरूर का इलाज किया जाता है इसे रहने के लिए यहां उत्तम बेवस्था की गई है नेक्स्ट है हाली में पटना एमस के में पेन एन पेलिरावड के केर वाड का अस्थापना किया गया है इस वाड का क्या नाम है तो स से वेधना इसकी ब्याख्या देखे पेलियेटिव केयर के अवसकता इन मरीजों की होती है जीने ठीक होने की साभावना लगभा खत्म हो चुकी होती है इसमें सारी के अलाबा मांसिक समाजिक और अध्यात्मिक स्वास्त का भी ख्याल रखा जाता है निसको शने वर्ष दोज तक योजना के तहद कितना रासी प्रावधन्दित किया गया है तो 17,415.17 करोर इसकी ब्याख्या देखे अनसूची जन जाती के लिए बीतिय वर्ष दुजर 21 में विसेश घटक योजना के अंतरगत 1333.06 करोर रुपया प्रावधानित किया गया है बीतिय वर्ष दुजर 21 में अनसूची जन जाती अब संक्या कोड़ाती पिछले वर्ष की अपेक्चा कितना बढ़ा है तो 12,2% जबकि राजर सुबह 21,7% बढ़ गया है अब हम लोग देखते हैं 14 अक्टुबर के करेंट अफेर पहला कुस्चन है हाली में बिहर स्टेट सियाव बोक्स बोड की पहली महिला सदस कौन बनी है सहनाज फात्मा पहली मुस्लिम महिला है जो हश्ताख्छर वा फिंगर प्रिंट एक्सपर्ट है बिहार राज सिया वक्ष बोर्ड एक कॉर्परेट निकाय है जिसके अस्थापना उन्हें सुर्परेट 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 में बिहार कुश्चन है हाली में बिहारक में के बिनोज सिंग का निधन हो गया वो कौन से मंत्री है तो पीछरा वाती पीछरा कल्यान मंत्री इसकी ब्याक्या है अखिल भारतिये विद्यार्थी परिसद में अपनी राजनीती करियर के सुरुआत करने वाले बिनोज सिंग साल 2000 में पहल कल्यान मंत्री थे निस कुश्चन हाली में केंद सरकार ने मिड़े मिल योजना में कौन से नए खाद पदार्थ को सामिल करने का प्रस्तावराज सरकार को भेजा है तो मसरू में सहाद इसकी ब्याक्या है इसे बच्चों को अधिक पोसक तत्व मिलेगा साथी किसानों की कम्यूटी बढ़ाने पर लगातार हो रहे सोज से या बात सामने आई इसके बाद केंद निराज सरकार को मिड़े मिल के इन दो ख़द पदार्थों को सामिल करने का अगरक किया इस योजना में लागू होने के बाद बिहार में प्रती दिन पांच टन सहद की जरुरत होगी सहद में उतपादन में बिहार देश के दूसरे अस्थान पे हैं बिहार में सहद उतपादन के नुकूल महल फरवरी से मई के बीच होती है नेस को स्चन देखते हैं बिहार बिधान सवा चुनाओ के लिए किस राजिक से ब्रेल लिपी का बैलेट पेपर मंगवाया जाएगा तो उतरा खंड इसकी ब्याक्या है बियार बिदान सभा चुनाओ के लिए उतरा खंड की राजधानी देहरा दून से ब्रेल लिपी का बैलेट पेपर मंगाया जाएगा इबियम असेंबल के लिए बैलेट पेपर की छपाई कुलकत्ता में होगी चुनाओ में तीन परकार के बैलेट पेपर का इस्तमाल होगा नेक्स देखते हैं हाली में साथ निश्य योजना की अगस्त मा की रैंकिंग जारी की गई है इसकी अनुसार इस योजना का किरियानवन में कौन सा जिलावल आया है तो जहानाबाद इसकी बैख्या देखे अगस्त मा की रैंकिंग दूसरे अस्थान पर नलंदा जिला रा और तीसरे अस्थान पर सिभर जिला जहानाबाद प्रमंडल मगद मगद प्रमंडल के अंदगत पांच जिला आता है गया अरंगाबाद नवादा जहानाबाद अर्वल इसके स्थापना देखे 1986 पर्मुक फसन धान गेहूं मसूर पर्मुक नदिया फल्गू दर्चा यमूनिया सितंबर दुलर एक में जहाना वाद से अलग करके अर्वल जिला बनाये गया। सुलब संपर्क्ता सबके लिया तिरिक्त स्वास सुद्दा ससक्त महिला सक्षम महिला के थाद इंटर पास होने बाले अभिवाहित महिलाओं को 25,000 और ग्रेजियोट होने पर 50,000 की आथिक साहता दी जाएगी। तो सुन इसकी ब्याख्या देखे राष्टिया स्टार्टप पुरसका 2020 के लिए बिहार के एक भी विद्योका चैन नहीं हुआ है। देश के 23 राज और 4 केंद सासित परदेश के कुल 1641 आवेदन प्राप्त हुए थे इस पुरसकार के लेकिन बिहार से एक भी आवेदन नहीं था। नेक्स देखते हैं वार्षिक स्कीम के तहट बिहार बजट 2021 में सिख्षा विवाक को कितना रुप्या वंटित किया गया 21,242 करोर। इसकी ब्याख्या देखे ग्रामिन विकास विवाक को 16,014,88 करोर रुप्या वंटित किया गया है। समाज कल्यान विवाग को 797 में 63 करूर रुपया वंटित किया गया है। नेक्स्ट है वर्ष 2018-19 राजी के वास्त्वीक विकास्क में बेपार एवं बेपार एवं मरमत सेवाय को छेतर का कितना पर्तिसत योगदान रहा तो 17.6 पर्तिसत। साथी परिवहन विवाग का 14 पर्तिसत बीतिय सेवाय का 33.8 पर्तिसत तता 19 सेवाय 20 पर्तिसत का योगदान रहा है। अब हम लोग देखते हैं 15 अक्टूबर के करेंट प्यार। पहला कोश्यन है हाली मेराज सरकार के किस विभाग के द्वारा क्रिसी वान की योजना का सुरूआत किया गया है तो बन विभाग इसकी ब्याख्या देखें बियार सरकार के बन विभाग की वर से सुरू की गई क्रिसी वान की योजना के तहत अपने खेतों में पौधे रो हजार नौसो चालिस पोधे लगाए गए हैं इस योजना के तहट कोई भी किसान अपने खेतों में पोधा रोपन कर सकता है इसके लिए वन विभाग पोधा मुहया कराएगा प्रती पोधा 10 की कीमत पर सरकार पोधे देगी अगर किसान उस पोधे को 3 साल तक सही तरीके से दे किसानों को पैसा देना होगा सरकार की ओर से किसी तरह की आर्थिक सहता नहीं दी जाएगी लेकिन 3 साल बाद किसान की आर्थिक मदद देने का प्रवधान किया गया है निस कोश्चन देखते हैं पटना इस्तित महावीर मंदीर के द्वारा पटना के बाद बिहार में किस ज अपना में 3 करोर रुपया खर्च आएगा बेगु सराय के बारे में देखे तो गठन 1972 प्रमंडल मुंगेर मुंगेर प्रमंडल के अंतर अच्छे जिला आता है मुंगेर जमुई खगडिया लखी सराय बेगु सराय सेखपुरा परमुप फसल गयों मिर्च और मक्का कावर जील एसिया की सबसे बड़ी मिठे जल की जीलों में से एक है यह पक्षी अभेरन के रूप में परसीद है नेक्स देखते हैं हाली में बियार के किस निवासी ने चांद पर पांच एकर जमीन की रिस्ट्री कराई है हकी मंसारी इसकी बैक्या देखे हकी मंसारी बियार के लूनर सोसाइटी इंटरनेशनल के द्वारा चांद पर जमीन खड़िदा जाता है। चांद पर जमीन खड़िदने वाले बेक्ति को लूनर रेपब्लिक की सिटिजन सिट दी जाती है। नेश कोश्यन देखते हैं। खाली में उत्तम परसाद पासवान का निदन हो गया है वो बिहार के किस कला से जुरे थे तो मदवनी पेंटिंग इसकी ब्याक्या देखे मदवनी पेंटिंग में गोधना सेली का प्रख्यात कलाकार और राश्टिय पुरसकार बेजेता उत्तम परसाद पासवान का निदन हो समानित किया गया था हाली में बिहार के किस नियाले द्वारा या निसकर्ष दिया गया कि भारत के मुल निवासी से साधी करने पर विदेशी महिला को भारत की नगरिकता प्राप्त नहीं होगी तो पटना उच नियाले इसकी ब्याक्षा है हाली में पटना उचन्याले के मुखनियादिस न्यामूर्थी संजय करोल तथा न्यामूर्थी एसकुमार की खंड़पिट ने या फैसला सुनाया किर्यन गुपता नेपाल की रहने वाली है तथा वही नागरिक थी उसकी साधी भारत के मुल निवासी के साथ हुआ साधी के बाद वो अपने पती के साथ यही रहने लगी और अपने नाम से भारत में संपती खड़े दिये हुआ सीता माड़ी के रूनी सैथपूर के मानिक पूर से तथारा में मुखिया का चुनाव जिती उसके चुनाओ जितनी के बाद उसके निर्वाचन की चुनोती दी गई कि वह भारत की नागरिक नहीं है इस पर पटना उचन्याले के खंड पिटने यह फैसला सुनाया कि भारत की नागरिक नहीं हो सकती भले ही उसके पास बारत का वोटर आइडी काड़ो पैन काड़ो अधार काड़ो इसके लिए उसे बारत का नागरिक बननी के लिए नागरिक ता कानून के तहत आवेदन देना होगा नेक्स्ट है बिहार वजट 2021 के अमसार राजी का कूल अस्थापना आवंप्रतिवाद ब्याय कितना अनुमानित किया गया है तहोगा एक लाग 5995.94 करोर बीतिये वर्स 2019-20 में कूल अस्थापना आवंप्रतिवाद ब्याय 99110.1 करोर था वर्स 2021 में 6850.93 करोर अधिक है नेक्स्ट है आर्थिक सरवेक्षन के अनुमानित ब्याय का निवल राजी घरेलू उत्पाद कितना रहा है तो 5,13,881 करोर थाथा इस्थिर मुल पर बिहार का निवल राजी घरेलू उत्पाद 3,69,050 करोर रहा है आज करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आए होगा वीडियो पसंद आए तिसे लाइक करें शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करें तो आज के लिए तने दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू झाल